हेलो फ्रेंड्स दोस्तों नबश्कार कैसे हैं आप लोग मेरा नाम है यूवी और आप सभी लोगों का इंसर्ट थे यूनिवर्सल बॉक्स में स्वागत हैं दोस्तों आप लोगों को तो मालू होगा कि आज कोरोना की वज़े से बहुत सारे लोगों का नुकसान हुआ है उनको लाउस हुआ है बहुत सारे लोगों की जॉब चली गई है तो दोस्तों आज ऐसे ही टापिक को उपर हम बात करने ही जा रहे हैं दोस्तों एक ऐसी कंपणी एक जो इंडियन अप्लिकेशन बेस पर क्या कर रही है वर्क करती है तो चले दोस्तो शुरू करते हैं और वीडियो अन तक जरूर देखियागा दोस्तो आसमास टेकनोलोजी प्राइवेट लिमीड ये कमपनी जो एक सोशल बेस प्लाटफॉर्म पर क्या करती है काम करती है अगर इसका कमपनी के बारे में अगर देखा जाए तो 24 दिसेंबर 2019 में इसकी क्या हुई स्थापना हुई जे लाँच हुई कमपनी जो और इनके जो डिरेक्टर है शुभां की पार्टसकर और प्रशांत रोंदेड़े ये दो डिरेक्टर है जिनका मोटिव था एक कमपनी लेकर क्या करें एक इंडियन अप्लिकेशन बेस को आगे बढ़ा है तो सही में दोस्तो मैं उन लोगों को बदा ही देना चाहूंगा जो इस कमपनी के साथ असोसियेट हो है इस कमपनी से जुड़े और अच्छा गासा एक पार्ट टाइम इंकम भी ले रहे तो दोस्तो देखे अगर इस कमपनी के बारे में हम बात करते हैं तो सच में एक अच्छा प्लाटपॉम है एक सोशल नेटवर्किंग पर उपर और एक सोशल साइड के उपर एक सोशल मीडिय के अंतर तक अब देखे कमपनी खुद का एक अप्लिकेशन लाँच करके क्या कर रहे एक लोगों को अच्छा कहसा करियर में एक इंकम दे लिए अब आप बोलोगे या अप्लिकेशन के माद्देम से हम पैसा कैसा कमा सकते हैं देखे दोस्तों यह बात सच हैं और सो टक्के सच हैं कि यह क्यों मैं बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने इस प्रोजुक्ति उपर स्टेडी की और सच में मुझे ऐसा लगा कि यह बात आपको शेयर करने चाहिए तो देखे दोस्तों यह Osmos Technology Company अगर गूगल में सर्च करते हो तो इसके एक वेब पर्टल ओपन हो जाएंगा वहाँ पर आप देख सकते हो एक शॉपिंग रिलेडेट साइड है उनकी एक देखा जा तो गूगल प्ले स्टोर पर इनके अप्लिकेशन है ठीके ना तो यह इन अप्लिकेशन के महाद्यम से क्या करते हैं कंपनी वर्क करती है ठीके ना तो अगर हम एक अलग अलग पाउंट ऑफ इव के अगर हम बात करते हैं तो देखे दोस्तों अब नंबर वन हम पाउंट के अगर बात करते हैं तो एक कंपनी जो कम से कम इनको आज एक साल अब इस company की अगर बात में करू तो इनका जो एक plan है इनका एक virtual plan है इनकी एक image आज जो बन रही है न वो बहुत fast growth कर रही है वो बहुत जादा growth कर रही है वो बहुत ही logically अगर देखा जो तो इस company की समय से जादा क्या हो रही एक तेजी हो रही है इस बारे में बोलना चाओंगा क्योंकि कैसा है दोस्तो हमारे देश में एक marketing related हम जो काम कर रहे है वो भी इंडियन application को promote करके ठीक है तो यह बात बहुत ज़री रहा दोस्तों क्योंकि हमारे government ने देखा जा तो बहुत सारे Chinese आप और उसके replace में भी government इंडियन application को क्या किया है promote किया है launch भी किया है तो सेम यही Osmos Technology Company ने pick flick नाम का एक क्या किया है application launch किया है जो आप Google Play Store से भी download कर सकते है और इसे बहुत सारे gaming app भी है वो down क्या कर रहे है वो launch करने जा रही है तो देखे दोस्तों यह Osmos Technology की अगर बात करें त किस प्रकार से इनके plans है तो देखे दोस्तों यह एक social media platform पर काम करती है तो company का motto clear cut है कि जो भी इस application को use करके क्या कर सकते हो पैसा कमा सकते हो अब आप बोलोगे यार application use करते है application use करके पैसा कैसे कमाया जा सकता है जिया दोस्तों यह बात सच है अब देखे आपको इस company के website प वहाँ पर आपको ID register करने है minimum 1200 रुपए में ठीके ना देखी दोस्तों 1200 रुपए हमारे जेब में ऐसे भी खर्च हो जाते है पर अगर आप 1200 रुपए लेकर अगर इस company की ID बनाते हो इसके उपर आप कम से कम लाखों रुपया का कर सकते हो as a part time earning कर सकते हो ठीके ना अब यह अब देखी दोस्तों हमारा यह मानना है कि यह company ठीके ना एक application यूज़ करके एक अच्छा कासा income दे रही है ठीके ना सिप 1200 रुपए में ठीके ना आप मानके चलो आज आप company के ID बना तो registration करते हो तो आपको अगले मैने 600 और उसके दूसरे मैने 600 रुपए आपको क्या करती return देती है और daily 20-20 रुपए आपको क्या करती है आपके wallet में आपके ID के wallet में क्या करती है ज्रमा करती है तो यह अच्छी बात है दोस्तों क्योंकि इसका plan भी अच्छा है क्योंकि चलो अब plan के अगर बात करते हैं हम ठीके ना तो इसके बारे में बहुत सारी लोगों को क्या है धारना बन चुकी है कि यह एक network marketing business है जिया दोस्तों क्योंकि network marketing business के अगर हम बात करते है तो इसका एक history हमारे इंडिया में बहुत बेकार है ठीके ना बहुत सारे लोग ऐसे आये अब लोग बोलेंगे कि बहुत सारे company आये लोगों का पैसा लिया और उसको चुना लगा क चले गए ठीके ना तो यह company आईसे नहीं है दोस्तों यह Indian application based उपर क्या करती है काम कर रही है तो बिंदा सरी यह और इस project के बारे में आप study भी कर सकते हों अब दूसरी बात अगर मैं देखू ठीके ना company fully registered है ministry of corporate affairs 1956 act register of company के ताहत और company के paid up 5 lakh capital share भी है गोवर्मेंट के समसा में ठीके ना तो यह बहुत बहुत जरूरी है इसके लिए दोस्तों company तो register हो चुकी ठीके ना अगर हम company के plan के अगर बात करते हैं तो दोस्तों आपको कुछ करना नहीं है आपको company के side के अंदर जाना है osmust technology.com उसके अंदर में आपको एक ID बनानी पड़ती है आपकी full detailed information के साथ और आपके 12 सुरूपे पेट करने के बाद ही आपकी ID activate हो जाती है अग आपकी ID activate होने के बाद आप बहुत सारे लोगों को यह क्या कर सकते हो information दे सकते हो जिसके माद्यम से वो भी यह काम कर सकते है अब वो काम क्यों करज़ेंगे देखे दोस्तों हमारे भारत में 138 करोड क्या है जनशंग क्या है उसमें से 112 करोड लोग क्या कर रहे हैं आज mobile यूज कर रहे हैं मतलब आज मोबाइल बहुत सारे लोगों के है 110 करोड लोग भारतिय क्या कर रहे हैं हम मोबाइल उस कर रहे हैं तो सच में यह Osmos Technology Company की पिक फ्लिक जो अप्लिकेशन है वो लोग क्यों यूज करेंगे ठीक है न मैं एक्जंपल की तोर पे यह बात समझाना चाहूंगा देखे हमारे फोन में Facebook है जो as a USA की एक अप्लिकेशन है जिसका founder Mark चुकर बागए देखे दोस्तों हम daily Facebook कही पे न कही पी यूज करते हैं क्योंकि हमारा mobile भी देगा है तो हम दिन में कम से कम 50 बार क्या करते हैं open करते उसको तो यह बात सच है कि हम Facebook भी यूज करते हैं अब हमारे डाटा खर्च हो रहा है Facebook के उपर उसके पैसे हमको मिल रहे हैं नहीं खाली उसका entertainment हमको मिल रहा है पर पैसे किसको जा रहे है उस founder को यह बात है दुस्तों पर कहीपे नहीं कहीपे यह Osprez Technology का एक मोटो है कि आप हमारा application यूज करो उसके उपर पैसा खर्च उसके उपर क्या कर सकते हो आप पैसा कमा सकते हो ठीक है पैसा खर्च नहीं पैसा खर्च करना यह खाली आपको रोजाना 20-20 रुपए आपको क्या मिलेगा जमा होते जाएगा आपके वैलेट में अब जो आपने 12-100 रुपए के आईडे एक्टिवेट की है तो हर दीन आपको जिस दीन से आपको रजिस्टर रजिस्टेशन आईडे एक्टिवड हो चुकी है उसी दीन आपको 20-20 रुपए आपको क्या मिलता है दो मैने तक क्या मिलता है आपके वैलेट में जमा होते हैं मतलि आप ऐसे 12-100 रुपए आपके वहाँ पे जमा हो जाते है तो मैने में जैसे 600 रुपए जमा ह हो जाते हैं, उसमें आप क्या कर सकते हो दोस्तों, पैसा आप अपने bank account में क्या कर सकते हो, withdraw कर सकते हो जी हाँ जी हाँ दोस्तों, अब ये withdraw की procedure आपको वहाँ पर आपके ID के अंदर एक option मिलेगा KYC का, ठीके न, वो जल्दी है आपको क्या करो। आपको फिलब करना पड़ता है। टो जैसे हैं आपके मैने के 600 रुपए जमा हो जाते हैं ठीके ना उसके उपर आपका क्या टैक्सिशन कटता है, डिडेस वेगर कटके आपको 500 रुपए क्या मिलते हैं आपके खाटे में आपके वैलेट में क्या होते हैं वो पाश्यार पे आप क्या कर सकते हैं आपके bank account में वी डॉक्डा कर सकते हैं तो दोस्तों ये बात है एक प्ल्दन की अगर मैं बात कर रहा हूँ ठिके ना आप लोगों को समझ में आया हैंगा की यह plan जो है एक Indian application के base के उपर है जो logo तक क्या करना है Indian application को promote कर रहा है उसके माद्यम से क्या करना है हमको आप पैसा earning कर सकते हो ठीके नदेखिए दोस्तों हमारे पास mobile है चलते फिरते हम क्या करते हैं उसका use भी करते हैं तो हम दीन में कम से कम 10 minute भी उस application को open करते हैं तो उस application के ऊपर क्या हो रहा है हमको फाइदा मिल रहा है यही बात है ठीक है अगर हम दूसरे point of view के अगर बात करते है ठीक है न चलो हम यहाँ पे ID register की पर हमारा data secure है या नहीं यह बात भी ज़र रही है तो दोस्तो हमारे data secure है ठीक है यहाँ पे fully secure है ठीक है और company फूले guarantee के साथ बोल रही है कि यहाँ पे लोग क्यों काम कर रहे है उसकी जो ID register है उसकी total पूरी क्या है guaranteed है ठीक है न अगर चावते point के हम बात करते है तो आज इस application को लेकर कम से कम 3 से तीन लाक लोग क्या कर चुके है जूड चुके है इसके साथ associate हो चुके है और कम से कम दिन का देखा जाए चलो माईने बार काई अगर बात करते हो जिन्होंने अभी startup भी किया है न कम से कम एक साल पहले है या आट-दस माईने पहले आज उनका income कम से कम 1 लाक पर क्रॉस हो चुका है दोस्तों कई-कई का income 15 लाक भी हो चुका है तो देखे as a part time as a backup plan के आगर बात करते हो तो आपको ये बहुत रोजाना की income अगर देखा जाए तो बहुत अच्छी बात है दोस्तों कम से कम उसको बढ़ाने के लिए आपको कुछ महिनत भी करने पड़ेंगे जैसे आपको किसी ने ये plan बता होंगा को आपको भी किसी को ना किसी को आपके friends लोगों को ये plan बताना है और उससे ज़्यादा क्या वरना है आपको profit लेना है ये आप कर सकते हो अगर आप interested हो तो कम से कम इस plan को पर आप focus कर सकते हो चौती बात अगर मैं बताता हूँ company का एक motor ऐसा भी है कि कम से कम हमें ये platform 7 करोड लोगों तक क्या करना है पोचाना है जैसे 7 करोड लोग पूरे हो जाते हैं तो एक company का plan बंद कर देगी ठीक है ना एक company क्या करेगी plan cover up कर देगी उसको बंद कर देगी क्योंकि कैसा है दोस्तो 7 करोड जब लोगों हो जाएंगे तो company को पता चलेंगा कि कौन application यूज कर रहा है हो और कौन application यूज नहीं कर रहा है तो यह अच्छी बात है दोस्तो तो दोस्तो आज Osmos Technology Private Limitry यह जो company है ऐसे market research पर एक application ले आई है जो सच में बहुत काबिल इतारिफ है क्योंकि मैंने जो study की है मैंने अपने point of view study की है मैं वही आपको बता रहा हूँ क्योंकि एक बहुत अच्छा खासा application है ठीक है न जो आप use करो जिसकी ऊपर आप क्या कर सकते हो अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो ठीक है न तो देखे दोस्तो आप Google पे भी जाकर क्या कर सकते हो search कर सकते हो Osmos Technology ठीक है न तो यह बात है कि आज Osmos Technology युवा ठीक है न जो आज हमारे देश में बहुत सारा बेरोजगार बढ़ चुका है तो इस platform के मादन से वो अपना हर एक career सुदार सकते है हर एक सपना फुरा कर सकते है जाते जाते मैं यह हूँ करूंगा दोस्तों कि हमारे Indian application को हम ज़्यादा promote करे यह बात मैं आपको लोगों को ध्यान में बोल रहा हूँ कि Indian application अगर हम promote तो कर रही है उसके मादन से हमें क्या अच्छा का सा company income भी दे रहे हैं तो दोस्तों कैसा लगा आपको यह वीडियो हमें जरूर बताएगा comment section में अगर यह आपको वीडियो अच्छा लगा तो like किजेगा अगर नहीं तो dislike किजेगा अगर आपके कुछ queries है तो आप comment section में जरूर बताएगा तो दोस्तों मिलते है एक ऐसे ही अगले एक topic के उपर तब तक के लिए दोस्तों जहीन